उड़ीसा के बालासोर से चली चक्रवाती तूफान पश्चिम बंगाल, झारखंड के रास्ते बिहार की राजधानी पटना समेत कई जिले में हाहाकार मचाई हुई है। गुरुवार से हो रही वायु और वरुण देव के प्रभंजन से किसानों का फसल नुकसान समेत जीवन अस्त व्यस्त रहा। बछवारा प्रखंड क्षेत्र में बाढ़ जैसी स्थिति बनी हुई है। कई घर इसके चपेट में है। वहीं बिजली की आंख मिचौनी भी क्षेत्रों में लगातार जारी है। क्षेत्र में फसल के रूप में मक्का, सब्जी की खेती, आम, लीची, केला समेत कई फसलों की भारी क्षति हुई है। वहीं दूसरी ओर पशुओं का चारा भी नुकसान हुआ है। प्रखंड क्षेत्र की विभिन्न पंचायतों में सात निश्चय योजना के तहत किए गए सड़क निर्माण कार्य बारिश के मौसम में जर्जर हो गई है। वहीं बछवारा विधानसभा क्षेत्रों में 50 से अधिक सड़कें जर्जर स्थिति में है, जो विकास की राह देख रही है। और जब जब बारिश होती है तब तब आवागमन में लोगों को परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है। जबकि विधानसभा चुनाव के पूर्व कई सड़कों का शिलान्यास हो चुका है, लेकिन अभी तक उद्धारक की बाट जो रहा है। क्षेत्रीय लोगों ने कहा कि जब त्रिस्तरीय पंचायती चुनाव, विधानसभा, लोकसभा समेत कई चुनाव आते हैं तो विकास की बातें चुनाव जीतने के लिए बहुत होती है, लेकिन जैसे ही चुनाव समाप्त होती है तो विकास की बातें करने वाले कहाँ गायब हो जाते हैं पता ही नहीं चलता। इस बारिश के मौसम में सड़कों की दुर्दशा इतनी खराब है कि लोग अपनी मौत को दावा देकर सड़कों पर आवाजाही करने को विवश हैं। इन समस्याओं को लेकर जनप्रतिनिधि पदाधिकारी के समक्ष कई बार चर्चाएं की जाती है, लेकिन इन पर किन्हीं की नजर नहीं पड़ती। वहीं क्षेत्रों में बाढ़ जैसी स्थिति उत्पन्न हो चुकी है। कई घरों में पानी प्रवेश कर अपनी चपेट में ले लिया है। दर्जनों किसान से बात हुई तो उन्होंने कहा कि इस बारिश तूफान में फसल काफी ज्यादा नुकसान हुआ है, लोगों का जनजीवन अस्त व्यस्त है। वे सरकार से अपील करेंगे कि फसल क्षति की जांच कर उचित मुआवजा दिया जाए। इस संबंध में प्रखंड कृषि पदाधिकारी दयानंद सिंह ने दूरभाष के माध्यम से बात की तो उन्होंने कहा कि फसल क्षति के संबंध में अपने अधीनस्थ कर्मियों को सूची बनाने का आदेश दिया गया है। जब ऊपर से वरीय पदाधिकारियों के द्वारा मांगा जाएगा तो सूची उपलब्ध कराई जाएगी। वहीं सात निश्चय योजना के तहत किए गए सड़क निर्माण कार्य बारिश के मौसम में जर्जर स्थिति को लेकर प्रखंड विकास पदाधिकारी कुमारी पूजा से बात हुई तो उन्होंने कहा कि जांच कर उस पर अविलंब कार्य करवाया जाएगा। वहीं अंचलाधिकारी नेहा कुमारी से दूरभाष के माध्यम से बात हुई तो उन्होंने कहा कि सूत्रों के हवाले से पता चला है कि क्षेत्रों में बारिश व तेज आंधी की चपेट में आने से कई घरों की क्षति हुई है। साथ उन्होंने कहा कि जांच कर क्षतिपूर्ति दी जाएगी। BTNewsBihar के लिए बेगूसराय के बछवारा से दीपक कुमार राय की रिपोर्ट।
एक आध बीघा का क्षति हुआ है और अगल बगल का आदमी का भी क्षति हुआ है। इस आंधी इतना आंधी तूफान है जो पानी सगतेर लगा हुआ है भर जोन मजदूर का छिलना भी नहीं पार लग रहा है। सब पानी में छिल रहा है। इस पर सरकार अपना जो सोचे।
सरकार से आप क्या अपील करना चाहेंगे?
सरकार से हम अपील करेंगे यही जो किसान पर कुछ ध्यान बात करे और क्या।
आसपास पूरा पानी जलमग्न हो चुका है।
हाँ आस पास भी देख लीजिए एकदम जलमग्न हो गया है। लाखों की क्षति है।
इस आंधी तूफान को लेकर क्या जागरूकता अभियान क्षेत्रों में चलाया गया था?
जागरूकता चलाया गया था लेकिन अभी कहाँ कोई अथी हो रहा है।
आपका परिचय?
अशोक कुमार राय
घर?
धर्म नारेपुर धर्म।